Hello friends, welcome in my youtube channel radiology technical. Friends, आज darkroom में जो safe light use होती है उसके बारे में बात करेंगे। safe light का darkroom में क्या use होता है आज हम is video में जानेंगे, तो video को last tk jarur dekhe. safe light radiography में जो x-ray film use की जाती है वह लाइट और कलर से सेंसिटिव मतलब संवेदनशील होती है, इसलिए लाइट से बचने के लिए darkroom में safe light का use किया जाता है। darkroom में एकमात्र लाइट सोर्स safe light होता है जो x-ray film में फॉग नहीं करता। safe light film processing के टाइम भी प्रॉपर illumination या रोशनी प्रोवाइड करता है। safe light x-ray film पर एक लिटिल इफेक्ट डालती है, जिससे x-ray film को बिना रिस्क या डैमेज के प्रोसेसिंग के टाइम हैंडल किया जा सकता है। safe light में लाइट की अवांछित वेवलेंथ मतलब तरंग दैर्ध्य को ब्लॉक करने के लिए एक उचित फिल्टर होना चाहिए, जिससे फिल्म को फॉगिंग होने से रोका जा सके। safe light एक वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य एमिट करती है, जिसके लिए हमारे पास illumination या लाइट के लो लेवल पर अधिक दृश्य सेंसिटिव होता है। फिल्म प्रोसेसिंग के टाइम फिल्म को लोडिंग व अनलोडिंग के लिए safe light की आवश्यकता होती है। darkroom में वर्क करते टाइम फिल्म से safe light के बीच की डिस्टेंस 1.2 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए। अगर 15 वोल्ट का बल्ब use करते हैं तो इसे रिड्यूस मतलब घटाकर 0.6 मीटर किया जा सकता है। safe light टू टाइप की होती है, एक है इनडायरेक्ट safe light, सेकंड है डायरेक्ट safe light. पहले इनडायरेक्ट safe light के बारे में जानते हैं। इनडायरेक्ट safe light में 60 वोल्ट के बल्ब का use किया जाता है। इस safe light में safe lamp light dark room की सीलिंग मतलब दीवार से रिफ्लेक्ट होकर वापस प्रतिबिंब बनाती है। safe light में एक प्रॉपर फिल्टर और प्रॉपर लाइट सोर्स होना चाहिए। एक इनडायरेक्ट लाइट सीलिंग एरिया से 2.5 मीटर के हाइट पर 6.5 मीटर स्क्वायर फ्लोर लेवल पर एक अच्छी रोशनी प्रदान करने के लिए सफिशिएंट होना चाहिए। सेकंड है direct safe light. Direct safe light में 25 वाट बल्ब का use 1.2 मीटर की डिस्टेंस पर होता है। 1 मीटर डिस्टेंस पर 15 वाट बल्ब का use किया जाता है। Direct safe light film processing system के पास होती है। इस लाइट के लैंप से लाइट सीधे वर्क एरिया पर गिरती है। डायरेक्ट safe light को फिल्म प्रोसेसिंग और लोडिंग व अनलोडिंग एरिया से कम से कम 4 फीट या 1.2 मीटर की डिस्टेंस पर रखा जाता है।
तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब ज़रूर करें व इसके बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आने वाली मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।